Hello what's up guys my name is Vinod Badu Thapa and today in this video we will see how to create a diamond shape using CSS in Hindi Swords Let's begin जी हाँ guys तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि आज हम इस विरू में देखेंगे कि हम कैसे diamond shape को बना सकते हैं in CSS तो चले आइज शुरू करते हैं सबसे पहले guys अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Thapa Technical को सब्सक्राइब नहीं गया तो फ्लीज इसको सब्सक्राइब कर लेजे for all the awesome वीडियो और आपको राइट साइड में एक रेड कलर का बैल आइकन दिखाई देगा एक घंदी दिखाई देगा उसको हिट कीजिए उसको क्लिक कीजिए ताकि जो भी वीडियो में अपलोड करूँ सबसे पहले नोटिफिक्सिन आपको आज आर आपको मैंनु वीडियो अपलोड करना पड़े और guys अगर आपको आज जो में वीडियो अपलोड कर रहो उसका सोर्स कोड ची तो आप मेरे website वीडियो हम कैसे बना सकते हैं यह मैं आज आपको सिखाने वारा एंड बिलिब में का इससे बहुत इंप्रोटेंट है ठीक है अदर्वाइस आपको canvas svg मतलब से क्या क्या यूज नहीं करना पड़ता था यह बनान के लिए और mostly लोग तो क्या करता है कैसे बनाती भी नहीं ह पोटोशॉप कर लेता हूं या इमेजस को आप क्रॉप कर सकते हो ठीक है लेकिन हम ऐसा नहीं करने वी हादी डेबलपर हम डेबलपर से हमें ट्रिक निकालना का इसमें यह नहीं बोलता है कि बहुत हाड़े में बता लो सिर्फ एक लाइन का कोड है सिर्फ प्रॉपर्टी ह जिससे आप यह हासिल कर सकते हो और सिर्फ यही नहीं का इसा आप बहुत कुछ बना सकते हो सरकली क्लिप्स एक्जेगॉन पेंटागॉन सेंटागॉन जो भी हो सब आप बना सकते है तो लेकिन मैं आज आपको बेसिक डाइमंड कैसे बनाना है वह बताता हूं और मैं पूर इसको कैसे बनाना है यह मैं एक डाइमंड.html मैंने एक पेज बना के रखा तो सिंप्ली यहां पर क्या लिखा देखिए दर क्लिप पाथ प्रॉपर्टी और जो मैं आपको बोल रहा था कि सिर्फ एक लाइन का कोड़ है वह पॉसिबल वर जस्ट बिकॉज अब इस प्रॉ वह भी एलिमेंट से उसका हमें कौन सा रिजन और कितना रिजन दिखाना है डिस्प्लेइं डिस्प्लेइंग दी कंप्लीट एरिया समझ यह मनलब यह हमारा एक इमेज है यह मेरा एक्चुली फूल इमेज है अब यह क्लिप पाथ क्या करता है कि यह हमें एक आप बोल है कि हमें उस इमेज का कितना पोर्षन दिखाना है वह हम कर सकते बाई यूजिंग अ क्लिप पाथ प्रॉपर्टी ठीक है गाई साही थिंग बहुत ज्यादा ग्यान हो गया अब हम सिंपली कोडिंग करूंगा को बहुत सिंपल लगने लगेगा तो मैं कुछ नहीं करूंग तो आपको हेडर लेना ही पड़ेगा इससे यह पता चलेगा कि बंदा जो काम कर रहा वो हेडर के सेक्शन पर ही कर रहा है फूटर के लिए फूटर होगे आर्टिकल के लिए आर्टिकल सेक्शन के लिए सेक्शन फोटो के लिए फिगर तो वैसी हम हेडर के लिए काम कर रह है because मैंने header पे background image को use किया है simply देखे तो guys मुझे अगर पूरा मुझे screen को दिखाना है तो मुझे width देना पड़ेगा 100% और height अगर मैं आपको हर वीडियो में में बताता है यह देखे यह मेरा cursor top point यह है top left यह मेरा bottom right ठीक है तो यह जो portion है और यह जो मेरा portion है top 0 easily बोलो या तो यह bottom 0 easily बोल दो तो उसको हम बोलते है 100 वी अच्छ अगर आपको जान से आपका screen दिखाना है तो view height ठीक है width हुआ height अब देखे बैग्राउंड इमेज लिखने का ठीक है बैग्राउंड इमेज इसमें अच्छे नहीं लग रहा था बट लगकली देखे यह एकदम परफेक्ट बैटा दिया और नो रूज देखो एकदम परफेक्ट बैठाई इस image के साथ वीट हो रहा है तो आपको image भी ऐसा देखने है जो भी आप काम कर रहें उस पर वह फिट आ जाए तक मतलब इसको रन करके दिखाता हूं यह कैसा हो रहा है यह दिखता है कि नहीं फिलाल अभी के लिए ठीक है और देखें करसर आ रहा है करसर कभी आना नहीं चाहिए याद अखना विल्कुल भी अच्छी यादत नहीं हो सो उसको अटन के लिए 2 इसलिए हर इस डेवलपर सबसे पहले मसिंड पर यह rap आप अन्षछ बात में लिखता हूं मैं फिलो ऐता कि में एक पॉर्सर में लेकिन आप मालू लेकिन और यह दिखाना चाहता था कि अगर आप यह पोर्शे नहीं लिखते तो क्या आ जो होता तो गाइस margin 0 पैडिंग 0 लिखा है इसलिए जो एक्स्ट्रा इस्पेस आ रहा ना गाइस तो उसको हटाने के लिए पैडिंग और margin हमें 0 कर देते देखिए ठेके बस उसके लिए ही हम यह करता है यह universal operator है अब अगर में refresh करूंगा कोई करसर नहीं है कोई स्पेस नहीं परफेक्टली एकदम आ चुका हुई देखो कहीं नहीं जा रहा हुए इसलिए हम इसको लिखते अभी जो इमेज़े बहुत से ज्यादा बड़ा है दिखाई दे रहा है लेकिन सो बैग्राउंड साइज बैग्राउंड साइज कर दूंग कबर अब यह लिखी है नहीं भी लिख सकते पूरा 4K तो मुझे लिखने की जो थे लिकिन अब लिखिये तब एक अच्छी आदते की बैग्राउंड का जो इमेज़े वह रिपेट नहीं होना चीज समझे तो यह देखे पॉपेक्टली सेंटर में आ गया अब जो आप में देखना चाहते हैं कि हमें डाइमंड कैसे बना तो गाइस यह एक प्रॉपर्टी इसके इंदर एक पॉलिगॉन अब पॉलिगॉन एक क्या करता का इसे पॉलिगॉन में हमें यह जितने भी हमने मैट्स पड़े है उसमें कॉडिनेट पड़ा है ठीक है कोडिनेट एक्स कॉ कॉड़ेनेट तो से मुई नोका इस ब्रोड पॉलिगॉन क्या बोलता है कि इसके अंदर अब हम कॉड़ेनेट लिख सकते हैं अब चर्स आएक हम इसपुम एक स्थैट लाइन और यहां से एक यह जो वर्टिकल होता है वो हमें से क्या होता है Y तो यह जो एक पोर्सन दिखाए दे रहा है इस यहां पर मेरे कर्फर को देखी यह हमारा XY है इसको भी हम XY यह भी एक XY इसको भी हम एक XY बोलेंगे तो तो simple है कि अब ये जो पूरा का पूरा होगा, इसमें हमारा जो ये x coordinate है, वो क्या है, वो basically move होगा, ठीक है, यहां से यहां जाने के लिए ये हमारा 0 x इधर होता है, यहां पे 100 हो जाता है, यह ऐसा इसका rule है, और यह जो y है, यह इसका 0 है, यह इसका 100 है, बस simple इतने यहां तक है, अगर आपको from left to right जाना तो हमारा x क्या हो जाएगा, 0 से 100, और अगर आपको top to bottom जाना तो हमारा जो y है, वो from 0 to 100 हो जाएगा, तो हमें हमारा image का यह जो first coordinate हमें यहां पे चाहिए, ठीक है, तो यह क्या है, x move कर रहा है from left to right, लेकिन एकदम center में है वो, ठीक हमारा पहला coordinate, तो x की value क्या हो जाएगी, यह हो जाएगा 50, 50% पर हमारा x है विलकुल center और जो हमारा y है, वो 0 पे ही है, क्योंकि y तो move ही नहीं हो आगर आप top से bottom जाते हो, तो अब हमें y की value change करनी है, बहुत सिंपल है calculation guys, ठीक है, simply x इधर है, y भी इधर है, तो हमने क्या किया x के direction में move क 50% और y का वैसे का वैसे हो हमारा पहला coordinate क्या है, x equal to 50, y equal to 0, ठीक है, तो यहाँ पैसे x equal to नहीं लिखना है, आपको सिंपल लिखना है, x 50% y 0%, all right, हमारा पहला यह box बन चुका है, अब यह second वाला box देखिए, याद रखो कि हमेंसा यह x y ही रहने वाला है, तो यह अब यहा यहाँ पे second यह वाला जो portion है, bottom वाला, ठीक है, bottom right वाला, sorry, top right वाला यह जो पूरा portion है, right side का, इसके लिए आप यहाँ पे x और y लिख दीजे, again, देखिए, यह जो x यहाँ पे था, अगर हम यहाँ से शुरू करते हैं, ठीक है, यह 0 था, यहाँ तक आते आते गाईस, इसक हमारा y का coordinate, one more time देखिए, x यहाँ पे है, ठीक है, x यहाँ से start हो रहे है, 0, इंदर खतम होता है, 100 पे, तो हमारा जो दुस्ता वाला है, वो तो 100 होगी है, x और जो y टॉप पे होता था, वो अब center पे, it means x is 100, y हमारा 50% है, ठीक है, तो second x is 100, y है हमारा 50% पे, 50% perfect, ठीक है, यह हमारा second coordinate भी complete हो गया है, यह जो हमारा third है, ठीक है, third point इसको देखिए कैसे करने है, तो simple है, top होता है, 0, ठीक है, और जब नीचे आता है, तो हो जाता है, 100, means यह हमारी y की value, top पे 0 होता है, bottom पे 100, तो पूरा bottom तक touch है, मतलब y तो हमारा 100 है, now अब हमारे x कितना है, अब हमारे x कितना है, 50 देखिए, यहाँ पे भी x 50 था, यहाँ पे भी x 50 है, बस difference है कि top 0 था, यहाँ पे top 100 हो जाएगा, समझे रहे हैं, so x from left to right इधर आते आते 50%, top 0 से इधर आते आते हो गया 100%, so x is 50 and y is 100, ठीक है, so x is 50, y is 100, इस तरीके से हमारा यह 100%, perfect, हमारा 3 coordinates complete and last हमारा यह जो है axis, अब देखिए simple, यह हमारा क्या है x, x जब left से right move करता है, तब ही वो 0, I mean उसकी value बढ़ती, but अभी x top नहीं जगे पे न, अपने घर पे, समझे रहे हैं, but क्या रहा है guys, यह y की value move हो दी, क्या रही है, y जो था top था, वो from 0 to this जगे पे, यह कौन सा जगा 50, यहाँ पे भी top हमारा कितना था, y की value 50, so यहाँ पे x is 0, क्यूंकि x तो आगे बढ़ा ही नहीं न, कहीं पे भी, लेकिन जो y की value है, उपर से नीचे जरूर आ रही है 50%, so x is 0, y is 50, 0% and y is 50%, this is it guys, बस इतना ही code लिखना था आपको, इसको अब इसको already मैं यहा to one, boom guys, देखे, कितना simple था, ditto, same to set, तो यह होता है guys, clip path एक property, जिसमें polygon की मदद से हम coordinates देखे, हम कोई भी image हो, कुछ भी leave हो, या data हो, block हो, कुछ भी इसको हम, जैसा save चाहिए, वैसा दे सकते, मैंने बाता है आपको triangle, rectangle, circle, square, pentagon, hexagon, जैसा आपको देना आप दे सकते हो, मै यह diamond save आपको बना के दिखाए, and believe me guys, लोगों को बहुत मुस्किल आता है, ठीके, वो क्या घरते, photo swap कर देते, लेकिन आप आपको पाता चलिए कि आप कैसे कर सकते, by using a simple clip path property, तो guys, यह आपका task है कि आज नीचे, ठीके, इसका code मैं अपने website पे दे दूँगा, तो आप क्या triangle, triangle बनाई है, so I hope guys, आपको मेरा वीडियो पसंद आवागा, आपको आज एक music नहीं मिला होगा, जहांकर आपने सिर्फ देखा, एक line के code से हम इतना beautiful shape बना सकते, so guys, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आथा, प्लीज इसको like कीजे, मेरे चैनल थापा टेक्निकल को, ठीके दिखाई देगा, उसको hit कीजे, उसको click कीजे, ताकि जो भी वीडियो में upload करूँ, सबसे पहले notification आपको, आज एर आपको manually search ना करना पड़े, और अगर आपको कुछ doubt हो, तो बेख की करूँ कि अपनी चैक कमेंट कीजे, मैं आपकी जरूर हैप करूँगा, so till then guys, thank you so much, take care कि ऑ्नुगा.